स्वागत है आप सभी का साथियों इन दिनों काफी ज़्यादा इस्टूडेंट सियाज साफ हैट को एस्टिबल मिनिस्ट्रल पोस्ट के रिटेन एक्जाम को लेकर चिंता में है चिंता इस बिसे पर है उनकी कि कोविट-19 संकरमण में काफी ज़्यादा परिक्षा तो कराई जा रही है क्यों इसकी परिक्षा नहीं आयुएत कराई जा रही है आखिर में या भरती कैंसिल तो नहीं होगी क्या क्यों इसकी परिक्षा अभी तक रोकी हुई है तो दोस्तों आज का वीडियो बिलकुल इसी के बेश्ट पर है कि आपकी आखिर में परिक्षा किस महीने आयुएत कराई जाएगी काफी लोग इन दीनों काफी ज़दा कमेंट बॉक्स में एक ही शवाल पूछ रहे हैं किसी आज सब या सियम एक्षियाम आखिर में कब आयुएत कराई जाएगी तो आज का वीडियो कम्प्लेट देखिए कम्प्लेट इन्फॉर्मेशन्स इस वीडियो में आपको मिल जाएगा नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हों CBT जो मिश्टडी चैनल पे ने हो तो सबस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजिएगा जिससे आपको हर एक इन्फॉर्मेशन्स मिल पाए दोस्तों हम आप सभी को बता दें इसकी एक्जाम के बारे में एथंटिक जानकारी के लिए जैसा कि आप लोगों को मालूम है मैं RTI लगा चुका हूँ अभी दो चार दिन हुआ है आपको सारा डीटेल जैसे ही आजाएगा कम्प्लीट मैं आपको बता दूँगा कम से कम आठ से दस दिन बाद इसका जो की RTI का रिप्लाई आता है जिहां दोस्तों आप लोगों को या तो मालूम है मैं बता दू दोस्तों कि आखिर में इसका एक्जियाम कराया जिभी जाएगा कि नहीं कराया जाएगा COVID-19 संक्रमण तो ये चलता रहेगा आप लोग जानते हो दोस्तों COVID-19 संक्रमण में ही आयुद कराय ली जाती इसकी परिक्षा में राजस्तान में काफी जगां COVID-19 का संक्रमण बढ़ गया जिसके कारण इसकी परिक्षा थोड़ा और ज्यादा डेले हो गया नहीं तो इसका एक्जाम सेडूल अब तक आ गया होता लेकिन दोस्तों आप लोग निश्यंतरी आपका एक्जाम सेडूल तो आएगा ही COVID-19 का संक्रमण एकाएक जो बढ़ा है बढ़ा नहीं होता तो आपकी परिक्षा जन्वरी में आयुद करा ली जाती लेकिन यहाँ परिक्षा COVID-19 संक्रमण एकाएक बढ़ जाने के कारण अब और ज़्यादा थोड़ा डेले कर दिया गया अब इसकी परिक्षा जो ही COVID-19 संक्रमण पर थोड़ा काबू पाय गया तुरंत घोसित कर दिया जाएगा एक्जाम सेडूल आपको बता दें अब आपको ज़्यादा वेट करने की अवस्यक्ता नहीं है COVID-19 शंक्रमण थोड़ा रहेगा तो भी आपकी आवित कराई जाएगी परिक्षा कब कराई जाएगी आपको मालूम है दोस्तों हमने पहले ही इन्फोमेशन दिया था फरवरी के जो की लाश्ट वीक में आवित कराई जाएगी लाश्ट वीक से सुरू होगा और हर संडे को आपकी परिक्षा होगे यानि 15 मार्स तक आपकी परिक्षा चलेगी आप लोग निशिन्थ होकर अपनी पिप्रेसंस की जिये इसके रिगार्डिंग कोई भी इन्फोमेशन आती है मैं आप सभी को इन्फोम करता रहता हूँ आपको मालूम होगा आपको बता दे जिसकी इस्टुडेंट्स के मन में ये डाउट है आपकी बैकंसी बिल्कुल भी रद नहीं होगा आप लोग यदि सियास अप या सियम बनना चाहते हो तो बिल्कुल डेडिकेशन से अपनी पिप्रेसंस कीजिए इसके रिगार्डिंग कोई भी इन्फोमेशन आएगी इन्फोम करती है जाएगा चलिए दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए थाइंक यू, थाइंक यू